आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यहां पे एक कंट्रोवर्सी हो गई है फीमेल जेनिटल, फीमेल के प्राइवेट पार्ट, पार्ट को लेके। आप देख सकते हैं ये जो art है इसमें फीमेल का प्राइवेट पार्ट वुल्वा vagina को डिपिक्ट किया है और तब से ये कंट्रोवर्सी में घिर गई है। इंडियन एक्सप्रेस ने इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, हम इस लेक्चर में जानेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और हमने Test Series लॉन्च कर दिया, अभी काफी अट्रैक्टिव डिस्काउंट है। आईबी के लिए भी Test Series है, आप जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, रात 8 से 10 बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। दोस्तों, ये 33 metre concrete and resin vagina sculpture है, अभी जो मैंने आपको दिखाया। कहां पे है ये? North eastern Brazil. अब Brazil में तो आपको पता ही है जेयर बोल्सोनारो प्रेसिडेंट है, इनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, आप जरूर देखिएगा। काफी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, काफी इस-, ऐसे डिसीजन लेते हैं कि जो एनवायरमेंट पे बिल्कुल सही नहीं बैठते, कंजर्वेटिव है। तो अगर हम बात करते हैं Brazil की, नॉर्थ ईस्टर्न Brazil में इस vagina sculpture की, vagina आपको पता ही ना कि फीमेल का प्राइवेट पार्ट होता है। तो अब एक आर्ग्यूमेंट हो गया है किसके किसके बीच में, लेफ्टिस्ट और कंजर्वेटिव्स के बीच में। यहां पे फार राइट है जेयर बोल्सोनारो, आपको पता ही है कंजर्वेटिव है, इनकी बायोग्राफी देखिएगा आपको पता चलेगा। artist Juliana Notari ने इसको बनाया है। अब इसका नाम है डीवा। अब आप जरा इस लेक्चर को पॉज करिए और इसको दोबारा देखिए, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि आप क्या इंटरप्रेट कर पा रहे हैं। चलिए मुझे ना बताएं, आप सोचिए कि आप क्या इंटरप्रेट कर पा रहे हैं, आपको क्या दिख रहा है, ठीक है। इस लेक्चर को पॉज करके सोचिए 4-5 मिनट और आप बताइए कि आपके हिसाब से ये क्या है। I hope आपने पॉज कर लिया होगा, नहीं भी किया तो चलिए हम बता ही देते हैं। देखो, एक डिबेट शुरू हो गई है। डिबेट ये है फ्रीडम ऑफ स्पीच, हद से ज्यादा फ्रीडम ऑफ स्पीच। देखो, मैंने अभी एक लेक्चर लिया था, अ, मुनव्वर फारूकी पे, यार आप लोग मुझे समझ में नहीं आता उसमें मैंने ऐसा क्या बोल दिया जो कुछ लोग गुस्सा गए। जो न्यूज है वही तो मैं कवर कर रहा था। देखो भाई, मैं पूरा न्यूट्रल रहता हूं, ना मैं किसी के साथ हूं ना मैं किसी के खिलाफ हूं। जो न्यूज होती है StudyIQ की सारी फैकल्टी, जो भी न्यूज चैनल्स हैं, न्यूज चैनल कह रहा हूं, जो भी मेन मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, क्वालिटी कंटेंट जहां पे मिलता है, हम वही आपको बताते हैं। बार बार मैंने बोला था कि वो आई विटनेस ने बताया है, वहां पे जो बैठे थे, आप तब भी नहीं समझे।
बोला भी था कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और हद से ज्यादा फ्रीडम ऑफ स्पीच में फर्क होता है, और यहां पे ये डिबेट हो गई है। फ्रीडम ऑफ स्पीच और हद से ज्यादा फ्रीडम ऑफ स्पीच, हद से ज्यादा फ्रीडम ऑफ स्पीच मेरे भी हिसाब से नहीं होनी चाहिए, वो खतरा होता है। फेसबुक पोस्ट ये कह रहा है कि यहां पे जो ये काम है डीवा, 11 महीने से इसको बनाया जा रहा था। ब्राजीलियन artist 11 महीने से जूलियन जो है वो इसको बना रहे थे। अब ये डाइवर्स मीडियम्स में काम करते हैं। अब जो मैंने आपसे बोला था कि आप जो देख रहे हैं आपको क्या समझ में आ रहा है, आप क्या इंटरप्रेट कर पा रहे हैं। देखिए, मुझे जहां तक मैंने देखा ये it was the question the question the relationship, मतलब it was suppose to question the relationship between nature and culture. हमारी आपको पता ही है कि फैलोसेंट्रिक, फैलोसेंट्रिक मतलब ये दोनों ही वर्ड फैलोसेंट्रिक और एंथ्रोपोसेंट्रिक वेस्टर्न सोसाइटी, ये बेसिकली मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। आप भारत पे गर्व करिए, ये जो पेट्रियार्की है ना, ये वेस्टर्न सोसाइटी से आई है। भारत में पेट्रियार्की इतनी ज्यादा नहीं थी। इनफैक्ट साउथ में आप चले जाएंगे ना तो कुछ जगह पे कुछ ऐसे रूलर्स थे जो औरतों को भी उतना ही सम्मान देते थे जितना आदमियों को, मतलब उतना ही औहदा देते थे। कहीं कहीं तो औरतें रूल करती हुई भी दिखती हैं, यानी कि भारत में इतना डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। वेस्ट में बहुत ज्यादा पेट्रियार्की थी, ठीक है, अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो ये फेलोसेंट्रिक और एंथ्रोपोसेंट्रिक दोनों ही पेट्रियार्की को, पुरुष प्रधानी को दिखाते हैं। ये जो समाज है ये पुरुष प्रधान है, but universe is creating, nature is creating, means nature is feminine. भाई हमारी, हम मदर नेचर हमेशा बोलते हैं ना, भारत को भी हम मां बोलते हैं, फेमिनिन है कि नहीं? तो जब पूरी एनर्जी ही फेमिनिन है तो हम इतना ज्यादा पुरुष प्रधानी में क्यों जा रहे हैं? सवाल यह था। फैलोसेंट्रिक, फैलस मतलब क्या होता है? प्राइवेट पार्ट, मतलब पीनस, जो मेल का प्राइवेट पार्ट होता है। फैलोसेंट्रिक मतलब मेल डोमिनेटेड सोसाइटी। एंथ्रोपोसेंट्रिक मतलब होता है, एंथ्रोपोसेंट्रिक सोसाइटी का मतलब यह है कि इंसान सबसे ऊपर है, ठीक है, इंसान सबसे ऊपर है और इंसानियत को बचाने के लिए वो जो करेंगे सही है। हम प्राइमरी हैं, बाकी प्लांट्स हो गए, जानवर हो गए, वो सब सेकेंडरी है और हम उनको कैसे भी एक्सप्लॉइट करें दैट इज, वो बिल्कुल जस्टिफाइड है, समझे? तो एक तरीके से सुपीरियरिटी को क्वेश्चन किया है यहां पे। तो नेचर और कल्चर को ये डिपिक्ट कर रहा था। जेंडर बेस्ड इशू, जो जेंडर वुमेन एम्पावरमेंट, देखिए औरतों का जो प्रतिनिधित्व है, रिप्रेजेंटेशन है, वो सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा कम है। भारत में पहले बहुत ज्यादा था, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता जा रहा है, हम मॉडर्नाइज होते जा रहे हैं, वैसे वैसे रिप्रेजेंटेशन कम होता जा रहा है। And it is not good.
क्योंकि अगर हमको तीन से चार गुना अपनी जीडीपी बढ़ानी है तो औरतों को तो लाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो जो जेंडर के साथ प्रॉब्लमाइजेशन है हम उसको डिपिक्ट कर रहे थे। अब इनके जो सपोर्टर्स हैं वो ये बोल रहे हैं बिल्कुल सही बात है, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेंटिंग sculptures के थ्रू आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रेज कर सकते हो। लेकिन जो क्रिटिक्स हैं वो बोल रहे हैं ये बिल्कुल बकवास है, ये एक भद्दी पेंटिंग है जिसमें औरत के प्राइवेट पार्ट को दर्शाया गया है, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच कुछ ज्यादा ही हो गई है और ये बेसिकली वल्गैरिटी है, इट्स नॉट अ पेंटिंग। तो अब यहां पे डिबेट शुरू हो गई। अब आप किसकी साइड है वो आपको डिसाइड करना है। vagina और वल्वा जो है, देखिए प्री हिस्टोरिक टाइम से इसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है, डिपिक्ट किया जा रहा है। यस, कई कई जगह तो हम प्राइवेट पार्ट्स की पूजा करते हैं। क्यों? बिकॉज इट क्रिएट्स. क्या भारत में होती है? बताओ। इट क्रिएट्स. भारत में भी आप एलोरा जाएंगे, वहां पे भी अजंता एलोरा में, वहां पे आपको ऐसी पेंटिंग, क्योंकि दोस्तों it's not a bad thing, it's it depicts creation, ये क्रिएशन दिखाता है। और जब किसी इंसान का जन्म हो रहा है, फेमिनिन और मैस्कुलिन एनर्जी मिलती है, ये दोनों एनर्जी से एक नई एनर्जी का जन्म होता है। यूनिवर्स का भी तो प्रिंसिपल यही है, बेसिक प्रिंसिपल। बड़ा लंबा चौड़ा काफी डीप बात मैंने बोल दी, किसी दिन मैं आपको समझाऊंगा एक एक चीज। हालांकि मैंने काफी हिंदुइज्म पे लेक्चर लिए हैं, रामकृष्ण परमहंस, विवेकानंद, बहुत सारे स्पिरिचुअल लेक्चर मैंने बहुत सारे, उसमें भी ये मैंने आपको बताया भी है, कई बार बताया, ऋषि मुनियों पे लेक्चर लिए हैं, उन सबकी बायोग्राफी कवर्ड है, आप देखिएगा। तो ये प्री हिस्टोरिक टाइम्स में टाइम से vagina और वल्वा को डिपिक्ट किया जा रहा है। स्पेन में आप देख सकते हैं कि pre historic rock art it depicted vulva. Eleventh और ट्वेल्थ सेंचुरी में जो ग्रोटेस्क है, शीला नानिक्स, मतलब they were particularly found on churches and castle in Ireland. मतलब चर्चेस और कासल जो आयरलैंड में है और ग्रेट ब्रिटेन में है, वहां पे नेकेड वुमेन्स की कार्विंग्स आपको मिलेगी, डिस्प्लेइंग एंड एग्जेजरेटेड वल्वा। तो ये कोई नया कंसेप्ट नहीं है। अभी और बहुत सारी कंट्रोवर्सी हुई है फीमेल जेनिटल्स को लेके। 2012 में फेसबुक में ट्रायल को फेस किया था जब फ्रांस ने एक फ्रेंच टीचर अकाउंट को ब्लॉक कर दिया था। क्यों? क्योंकि उसने एक इमेज पोस्ट कर दी थी 1886 गुस्तावा कॉर्बे की पेंटिंग, जो कि फीमेल जेनिटल्स को दिखा रही थी। अब इसका नाम था, देखिए, the origin of the world. अब मैंने यही बता, इसमें दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष ये बोलता है कि ये तो क्रिएशन को दिखा रहा है, ये तो बड़े इंपॉर्टेंट सवाल रेस कर रहा है। दूसरा पक्ष ये बोलता है नहीं, ये वल्गैरिटी को दिखा रहा है, ये वल्गर है। यहां पे हर कोई इतना डीप नहीं होता है कि वो समझ ले। जो लोग देखेंगे वो बस वल्गैरिटी ही देखेंगे।
तो ये दो पक्ष हैं। टीचर ने फेसबुक के खिलाफ कंप्लेन फाइल कर दी और यहां पे यह बताया कि ये जो साइट है it could not differentiate between pornography and freedom of speech. ये तो बकायदा पूरी की पूरी पोर्नोग्राफी है, ठीक है। फिर जापान का जो ऑब्सेनिटी लॉ है, भारत में भी ऑब्सेनिटी लॉ है। अभी मिलिंद सोमन के ऊपर एफआईआर दर्ज की थी, है ना, वो गोवा में नेकेड दौड़ गए थे, तो वो मैंने लेक्चर कवर किया, आप देखिएगा। तो जापान में जो ऑब्सेनिटी लॉ है उसको भी वॉयलेट किया था किसने? रोको डी नाशिको, artist मगुमी इगाराश। 2014 में इनको अरेस्ट कर लिया गया था। क्यों? क्योंकि इन्होंने ऐसा मटेरियल बनाया थ्री डी स्कैनर डेटा से, इन्होंने इस तरीके का मटेरियल बनाया कि उससे बहुत ही खराब चीज देखने को मिली। वो खराब चीज थी अगेन वल्वा, ठीक है, प्राइवेट पार्ट, इसीलिए इनको अरेस्ट कर लिया गया। Turner Prize winning British artist Anish Kapoor, ये भारतीय हैं। अनीश कपूर ने डर्टी कॉर्नर करके Versailles castle in Versailles outside Paris ये इंस्टॉल कर दिया। अब इसमें क्या था, 2015 में जबरदस्त कंट्रोवर्सी हुई थी। इसको क्वींस vagina बोला जाता था, फ्रेंच, फ्रेंच मीडिया इसको क्वींस vagina बोल रही थी। अब ये vagina की शेप का था और इसको कई बार तोड़ा गया, तीन बार इसको तोड़ा गया। इसमें क्या था, anti Semitic slogans including at Versailles Christ is king, Versailles में क्राइस्ट राजा है। The second rape of the nation by deviant Jewish activism, Indian origin. देखिए ज्यूस, जीसस के बारे में आप समझना है तो आप हिस्ट्री ऑफ ज्यूस क्रूसेड्स पे मेरा लेक्चर देखिएगा। अब अगर हम इनकी बात करें तो he was born to Jewish mother, इनकी जो माता जी हैं वो ज्यू हैं, यहूदी हैं, और इनके जो पिताजी हैं वो हिंदू हैं, इसीलिए इनका नाम है अनीश कपूर। तो ये सब हुआ और फ्रांस ने इसको खत्म करने की पूरी कोशिश की। तो ये डिबेट हमेशा चलती रहेगी, ये इसका कभी खत्म खात्मा नहीं होना है। जब भी ऑब्सेनिटी कोई समाज में फैलाएगा, उनके हिसाब से वो बिल्कुल सही है, लेकिन बहुत लोगों के हिसाब से वो सही नहीं है और ये कानून के अंदर आती है। फिलहाल आपका क्या मानना है आप सोचिएगा। दोस्तों 12,700 सब्सक्राइबर है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.